क्या मैट्स में अब बैंकिंग जैसे क्वेश्चन्स आएंगे तो देखो बैंकिंग के एक्जाम को थोड़ा सा देखो एक चीज तो बहुत क्लियर है कि यह जो इस्टेप लिया गया वह क्यों लिया गया यह स्टेप कहीं ने कहीं सीटी की एक्सेप्टिबिलिटी के लिए ही लिया गया है कि सीटी एक्जाम प्रपोस्ड है तो उसके लिए कहीं ने कहीं स्सी को भी बोला गया होगा बैंक वालों को भी बोला गया होगा कि बाई बताओ कि कैसे कॉमन ग्राउंड त्यार करें सीटी करने के लिए तो उसी दिशा में कमीटी उमिटी जो बनी होगी ससी की भीतर उन्होंने कहा होगा कि इस तरह का पैटर्न रखते हैं प्रिलिम्स को टीर बन क्वालिफाइंग बनाते हैं बच्चा थोड़ा यूस्टू हो जाए तो मानले आगे चलके सीटी लगा देंगे तो उ से इंफ्लूएंस्ट डिसीजन हो सकता है बट यह कह देना कि यह बैंकिंग जैसा पेपर आएगा यह बहुत अर्ली जज्जमेंट है पहली बात दूसरा अगर तीस सवाल आते हैं एक्जाम में 30 क्वेशन्स आते हैं तो 30 क्वेशन्स में हर टॉपिक को अब पांच-पांच अच्छे अने की उम्मीद जरूर है फिक है और आपको एक सवाल करने के लिए एक मिनट का एवरेज टाइम है एक मिनट का आपको एवरेज टाइम मिलेगा और एक बीनट का एवरेज टाइम अगर maths का कोई भी सवाल लेट से moderate level का है तो वो challenging time है सवाल पढ़ना फिर सवाल को करना एक minute में करके खतम कर लेना एक moderate level के question में time लगता है तो exam में maths और reasoning का section challenges pose करेगा let's evaluate this क्योंकि ये तो negative marking का चक्कर है minus one third तो वो एक mindset आपको बनाना पड़ेगा कि आप बहुत ज़्यादा risk नहीं ले सकते हो minus one third में एक एक number matter करेंगे आपके बहुत ज़्यादा matter करेंगे तो let's not take risk तो आपको accurate रहना है तो question जो 30 सवाल आएंगे वो 30 सवालों में challenges हो सकते हैं ऐसा भी नहीं मानके चलना है कि सारे 30 सवाल बढ़े खतर रहा का जाएंगे और आपसे कुछ होगा नहीं SSC की maths जो है आप comprehensively पढ़ते आए हो तो मुझे नहीं लेता है कि section बहुत जादा challenges पोस्ट करेगा बढ़ थोड़ा सा surprises के लिए आपको ready रहना होगा ठीक है कि वो जो 30 सवाल है syllabus देखो बेटा बिल्कुल सेम है statistics probability आगई वो हम अलग से पढ़ा देंगे आपको तो वो पढ़ा देंगे उसके बाद का syllabus सब कुछ सेम है अगर सारा syllabus आपका सेम है तो जो questions है वो definitely थोड़े different तरीके से पूछ अब जैसे कई सारी चीज़े हैं जो मैं समझने क्या हो शकता है ठीक है कि क्या वो questions के type को banking की तरफ mold करेंगे कि तीस सवाल पूछने लेकिन यार तीस सवाल पूछने तो मुझे ऐसा लगता है कि सवाल अच्छे होंगे कि अरे उकले हैं आपको वो टीयर 2 में 30 questions में आपको test कर रहे हैं तो आगर तीस question में test कर रहे है तो naturally questions अच्छे पूछे जाने की उम्मीद है कि वो जो सव questions को condense करके अगर तीसी question आप से पूछा जा रहा है तो वो तीस question अच्छे हो सकते हैं बट मुझे नहीं लगता उसके लिए डरनी की जरूरत है आप आप SAC में काफी wide level की तैयरी करते थे ठीक है तो थोड़ा अच्छे सवालों को priority दे के चलना है सिर्फ previous year based questions आपको solve नहीं करने हैं थोड़े बहुत challenging questions भी आपको करने पड़ेंगे जो थोड़े calculated हो ताकि आप तयार हो बदलाओ के लिए तयार रहना बहुत जरूरी है तो मैं आपको बता दूंगा समय समय पे कि आपको किस तरह का परिवर्तन लाना चाहिए आपको अपनी तयारी में इस change को adopt करने के लिए बट बिटा change है यह मानना पड़ेगा हमें कि there is a change right so there is a change so we have to be ready for some different type of questions also we have to be ready for that we have to be ready for calculated questions right तो उस चीज़ को थोड़ा बहुत कर लेंगे जैसे banking का सवाल है माल लिया कि let's say आप एक banking का पेपर भी करके देख लेना एक पेपर करके देख लो बस किस तरह के questions आते हैं आपको idea लग जाएगा बहुत जादा परिशानी आपको नहीं होने वाली है और एक चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ कि जो फरक है अभी भी banking में और ssc में वो यह है syllabus banking के syllabus में जो आपकी advance math है वो निल है two minimal mensuration का सवाल कभी आ गया तो आ गया यहां आपका जो advance math है वो complete azts रखा गया है तो मुझे यह नहीं लगता है कि यह banking का paper बनने वाला है कभी नहीं बनेगा काफी differentiation रहेगा इसमें banking का जैसा एक्जाम आता है वैसा आपका ssc का means नहीं होने वाला है क्यूंकि जो syllabus है वही बहुत different है अगर आप देखोगे तो बहुत अंतरे syllabus में भी भी पूरा advance math आपका मौजूद है गया नहीं है it's it's there trigonometry is there algebra is there पूरा topic वह यह पूरा syllabus जो लास्ट यह था वह है तो आपका यह paper banking का paper नहीं बनने वाला यह भूल जाओ sbipo main cgl यह सब फर्जी बाते करना चोड़ दो ठीक है तो paper आपका ssc oriented ही रहेगा बठना आप खुद ही सोचो कि जो 100 सवाल वह देते थे उसमें धेर सारे आपको आसान सवाल मिलते थे आप वह 30 सवाल जब आपको दिखेंगे तो में भी उसमें 15 सवाल आपको दिखें जो अच्छे हों और 15 सवाल easy to moderate दिखें आपको तो यह चीज है जो सब्सक्राइब तो बहुत दरने की आवश्यक्ता नहीं है डांट वरी टू मच अबाउट इट और और जो तैयारी आप कर रहे थे अपनी मास्टर को फॉलो करते रहो जो मैस का आपका टीचर वह आपको आगे बताएगा कि कैसे मैस में क्या चेंजिस करने अभी के लिए आ इन टापिक्स को उनके फंडमेंटल्स को ऐसे ही पढ़ते रहों ठीक है